हेलो दोस्तों, छब्बीस तारीख से लेकर के तीस तारीख के बीच में कौन कौन लोग जा सकते हैं, किस कंट्री के लोग जा सकते हैं, क्या आपके पास passport है, क्या आपने जो फॉर्म फिलअप किया था passport के लिए, Outpass के लिए, वो आपको मिल गया, और अगर नहीं मिला तो कैसे और कहां और किसके माध्यम से मिलेगा, तो इसी टॉपिक पे हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। और आपको एम्बेसी से क्या बात हुई उसकी रिकॉर्डिंग भी सुनाएंगे, तो वीडियो के साथ आप बने रहिएगा। मैं हूं shabi Hasan और आप देख रहे हैं Amafa Harbel YouTube channel की नई पेशकश। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना आप लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, सबसे पहले मैं बताना ये चाहूँगा कि पाकिस्तान और नेपाल के लोग छब्बीस तारीख और तीस तारीख के बीच में रिसीव किए जाएंगे, क्योंकि कुवैत ने जो टाइम टेबल निर्धारित किया था अलग अलग देश के हिसाब से, वो टाइम टेबल में इन दो देशों का नाम नहीं था, तो इन दोनों लोग जा सकते हैं। अब मैं बात करूंगा कि कुवैत में रह रहे इल्लीगल लोग जो सोलह और बीस के बीच में इंडियन लोग नहीं जा पाए, उनके passport ना होने के वजह से और एम्बेसी passport ना उपलब्ध कराने के वजह से नहीं जा पाए, वो सब छब्बीस और तीस अप्रैल के बीच में आप फरवानिया जा सकते हो। लेकिन एक छोटी सी प्रॉब्लम ये है कि आपके पास passport हो तभी जाएं। अब ये आपने जो फॉर्म फिलअप किया था वो passport कहाँ और कैसे और किसके माध्यम से मिलेगा, चलिए हम इसको जान लेते हैं। तो जिसके माध्यम से आपने फॉर्म फिलअप कराया था, यानी कि एम्बेसी के माध्यम से जो भी सोशल वर्कर आपके एम्बेसी की तरफ से अपॉइंट किए गए थे अलग अलग मंतके में, मैंने वीडियो में आप लोगों को नंबर और लोगों से आपसे मुलाकात भी हुई होगी, आपने फॉर्म भी फिलअप किया था। तो जिन्होंने जिसके माध्यम से फॉर्म फिलअप किया है उनके कॉन्टेक्ट में रहिए। अगर नहीं रिसीव करते आपका फ़ोन तो आप लोग उन पे मोबाइल पे रिकॉर्डिंग छोड़ सकते हो। और दूसरी बात यह है कि एम्बेसी से जो मेरी बात हुई, आगे चल करके मैं बतलाऊंगा कि फरवानिया में आप लोगों को passport नहीं मिलेगा, जिसके माध्यम से जिसने आपका फॉर्म फिलअप किया है वही आपको passport प्रोवाइड कराएगा। और जब आपको पास passport मिल जाए तब आप उस passport को लेकर के आप फरवानिया जा सकते हो और इलीगल तौर पर आप रिसीव किए जाओगे। लेकिन बगैर passport के आपके लिए जाना सही मुनासिब नहीं होगा। तो आप लोग कोशिश करिए passport लेने के लिए, लेकिन passport होना इंडियन के लिए खासकर ज़रूरी है। तो चलिए जानते हैं और ये रिकॉर्डिंग सुनते हैं और सेटिस्फाई होते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
हेलो, वालेकुम सलाम जनाब, खैरियत क्या कैसे हैं आप?
और सब बढ़िया, खैरियत है और सब ठीक ठाक है। अरे हमने कहा आज पच्चीस तारीख हो गई, लाइए कुछ हाल चाल लें, कल की क्या पोजीशन है, लोगों को passport वगैरह कैसे मिलेगा, क्या सिस्टम है। तो हमने कहा लाइए आपको फ़ोन लगा के बात की जाए।
passport passport अभी इशू करना शुरू करेंगे, थोड़ा थोड़ा इशू होता है, ज्यादा उतना क्या अभी खास तो नहीं, ठीक है।
हम्म
हाँ, आ, कल से शुरू होता है ना इंडियन लोग, अब अभी सारा छब्बीस से सारा आदमी लोग जाने का कल से शुरू हो रहा क्या, इंशाल्लाह passport का काम हो जाएगा।
हम्म।
जब जब तक खत्म होता है तब तक सारा इशू कर देगा। तकरीबन सात हजार छह हजार ऐसा है कुछ है।
अच्छा अच्छा।
ओके हाँ
तो एक चीज़ हमें ये पता करनी थी, जैसे कि बहुत से लोग अलग अलग मंतके में अपने हिसाब से रह रहे हैं, तो उन लोग का बहुत से लोगों को क्वेश्चन था कि भाई passport हम लोग को घर पे मिलेगा, कमरे पे मिलेगा, या हम लोग को फरवानिया जाना पड़ेगा वहाँ मिलेगा, कहाँ मिलेगा ये?
भाई साहब अभी तक अभी तक मैं यहाँ तकरीबन एक साठ passport इशू किया हूँ, सिक्सटी नंबर्स। ओके, मेरे को जितना मिला उतना passport मैंने कलेक्ट किया पेपर। ओके, वो आके अभी तक मैं आगे सारा जाके उन्होंने घर पर ठिकाना पे जाके मैं सबमिट करना, जैसे हवेली में उन लोग के पास घर पे जाके उन लोग को हवेली जो सालमिया में जो कबत में है उन लोग को जो जहारा में उन लोग पर जाके सीधा डायरेक्ट दे के आया मैं जाके।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
यही चलता सब जगह भी, कितना उन लोग किधर भी आ नहीं सकते ना, किधर का passport इशू हम लोग कलेक्ट करेंगे।
अच्छा।
जो हम लोग को एप्लीकेशन किधर लिए उधर ही उन लोग को passport मिल जाएगा।
हाँ हाँ, बस हमें यही पूछना था कि जैसे कि आदमी जो है जहाँ जहाँ फॉर्म भरे हैं और जो जो जिस जिस मंतके में एम्बेसी के जो भी सोशल वर्कर काम कर रहे हैं वो खुद जा कर के उनको वहाँ तक पहुँचा देंगे, है कि नहीं?
हाँ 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 वही जगह पर मिलेगा।
और जिसको passport मिल जाए वो अपना फरवानिया जा सकता है, ये छब्बीस से उनतीस के बीच में।
हाँ सही बात। तक हाँ, तो passport नहीं मिला है उन लोग के अंदर तीस के अंदर जरूर मिल जाएगा, फिक्र मत करो, बोला सबको मिल जाएगा।
हम्म। अच्छा।
एम्बेसी काम करता थोड़ा जोर से, इंशाल्लाह मिल जाएगा, नो प्रॉब्लम।
और बहुत से लोग बहुत से लोग परेशान ये है कि <laughs> आप लोग फ़ोन नहीं उठाते हैं, तो <laughs> तो कहेंगे हम लोग कैसे मिले, परेशान है बहुत से लोग यही बात को लेकर के।
ओके नहीं नहीं उसमें हम लोग अपना कुदन का कुछ नहीं है, अपना हम लोग को टेलीफोन अटेंड करते हैं, कोई बात नहीं, थोड़ा समझ जाते हैं। थोड़ा लोग टेंशन हो जाते हैं जवाब दे दे के, समझे।
सही सही
एक दिन को अब एक बार बोल दिए तुम लोग तीस तारीख के अंदर भेज देगा भाई, फिक्र मत करो बोल दिए, समझते हैं। फिर भी किसी का दूसरा का passport देखे ना, उस फिर फौरन फोन आएगा, उसका passport मिल गया मेरा नहीं क्यों मिल गया, ऐसा बोल के। <laughs> क्या करना <coughs> सीनियर वाइस का ये करता है इंशाल्लाह।
सही सही। चलिए ठीक है, हम सोच रहे थे आज पच्चीस तारीख है, सोच रहे थे एक वीडियो बनाने के लिए कल से जो लोग छब्बीस तारीख हैं जो जाना चाहते हैं, जिनके पास passport हो वो जाएं, और जो सोशल वर्कर हैं उनसे कांटेक्ट करें और उन्हीं के ज़रिए से passport मिल जाएगा, जब मिले तभी वो लोग जाए, यही बोलता हूँ मैं।
हाँ जरूर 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 इंशाल्लाह, यही वही इंशाल्लाह।
तो हेलो दोस्तों, आपने रिकॉर्डिंग सुनी और सेटिस्फाई कोई भी क्वेश्चंस या कमेंट हो तो आप हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर के ज़रूर बताइए। नई वीडियो में जानकारी के साथ मुलाकात होती है, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।